हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? पिछले लेक्चर में हमने पढ़ा था कि ecology है वो क्या है और दूसरा इसकी हिस्ट्री क्या रहेगी। हिस्ट्री के बारे में हमने थोड़ा बहुत पढ़ा था। आज जो टॉपिक हम लेकर चलेंगे वो है ब्रांचेस और इसके लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, यानी ecology जो है इसकी क्या-क्या शाखाएँ होती हैं और इसका संगठन का जो स्तर है वो कैसा रहता है। ठीक है, तो हम स्टार्ट करते हैं बच्चे। सबसे पहले हम इसकी ब्रांचेस के बारे में बात करेंगे। वैसे देखा जाए तो ecology की बहुत सारी ब्रांचेस होती हैं, लेकिन जब हम बात करते हैं मेन की, ठीक है, जो मेन ब्रांचेस हैं, जब हम उनकी बात करते हैं, यानी हम जब मेन ब्रांचेस की बात करते हैं तो मेन ब्रांचेस के अंदर दो ब्रांचेस आती हैं, ओट ecology और सिन ecology. ठीक है, ओट ecology, ओट मीन यहाँ पर क्या मतलब होता है, ओट का मीन्स होता है सेल्फ। ठीक है, ओट नहीं होता है एक्चुअली में, हम इसको जब दूसरी भाषा के अंदर कन्वर्ट करके लिखते हैं तो इसको बोलते हैं हम ओटोस। ठीक है, ओटोस मीन्स यहाँ पर क्या होता है, सेल्फ। ओके, और यहाँ पर जो सिन वर्ड दे रखा है, सिन वर्ड का यहाँ पर मीन होता है टुगेदर, टुगेदर यानी साथ। ओके, तो अब देखिए बच्चे, ओट ecology, ओट ecology means मैंने क्या बताया अभी आपको, सेल्फ। सेल्फ यानी सिंगल से बात कर रही हूँ मैं। जब हम किसी एक ऑर्गेनिज्म की, ठीक है, एक बर्ड की बात कर लें या हम किसी भी एक इंडिविजुअल की बात कर लें, यानी मैं खुद को लेकर चलूँ तो मैं एक इंडिविजुअल और मेरे आसपास का सारा एनवायरनमेंट, जब मैं इनकी इंटररिलेशनशिप स्टडी करती हूँ, यानी मैं खुद की इंटररिलेशनशिप एनवायरनमेंट के साथ स्टडी कर रही हूँ, तो वो किसके अंदर आ जाएगा, इट ओट ecology के अंदर। ठीक है, तो मैंने क्या लिया है, सिंगल एक इंडिविजुअल लिया है यहाँ पर, उस इंडिविजुअल की यहाँ पर स्टडी हो रही है। ठीक है, किसी जंतु की एक जाति और उसके वातावरण का जब हम अध्ययन करते हैं, या हम कहें कि study of interrelationship of organism of a species of biotic and abiotic environment के साथ जब हम उसकी इंटररिलेशनशिप स्टडी करेंगे तो उसको हम किसके अंदर रखेंगे, ओट ecology के अंदर रखेंगे। ठीक है, अब हम बात करते हैं सिन ecology. सिन ecology, ठीक है, syn ecology means together, together means एक ग्रुप। ठीक है, जब हम ग्रुप को साथ में लेकर चलेंगे और जब हम उनकी स्टडी करेंगे एनवायरनमेंट के साथ, तो वो किसके अंदर रखा जाएगा, सिन ecology के साथ रखा जाएगा। ठीक है, यानी study of a group of a organism और उसके एनवायरनमेंट की स्टडी। हमने ओट ecology के अंदर एक सिंगल फ्रॉग को उठाया था। लेकिन सिन ecology की जब हम बात करते हैं तो हमने पूरा का पूरा जो फ्रॉग का ग्रुप है उसको उठा लिया है, ठीक है। जब ग्रुप की बात आती है तो वो कौन होता है, सिन ecology. और जब सिर्फ एक सिंगल इंडिविजुअल की बात आती है तो वो किस में आ जाती है, ओट ecology. इन दोनों के ऊपर क्वेश्चन आते हैं बच्चे अलग अलग, ये पूछ लिया जाता है कि ओट ecology में किसकी स्टडी की जाती है और सिन ecology में किसकी स्टडी की जाती है, ठीक है। जब ग्रुप की बात आ जाती है तो हम सिन वर्ड यूज़ करते हैं, ठीक है। सिन, अब पॉपुलेशन की अगर हम बात कर दें, पॉपुलेशन वर्ड अभी आगे मैं समझाऊंगी आपको। पॉपुलेशन भी क्या है, एक ग्रुप है। कम्युनिटी की बात करते हैं तो वो भी क्या है, एक ग्रुप है। तो वो सिन ecology के अंडर आ जाते हैं, क्योंकि हम किसकी बात कर रहे हैं, ग्रुप की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो इतना क्लियर है कि मेन ecology की दो ब्रांचेस हैं, ऑट ecology और सिन ecology, ठीक है। अब हम जो नेक्स्ट बात करेंगे बच्चे वो है लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, यानी संगठन के स्तर, ठीक है। किस तरह से ecology से हम इकोसिस्टम तक पहुंचते हैं, या हम कह सकते हैं एक सिंगल इंडिविजुअल से हम इकोसिस्टम तक कैसे पहुंचते हैं, किस तरह से इकोसिस्टम बना, किस तरह से तंत्र बना, तो इसकी एक जर्नी जो है इसे हमने क्या कहा, लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन कहा, ठीक है। सबसे पहले हम एक छोटी सी बात समझने की कोशिश करेंगे। आपने देखा है बेटा कि हमारा जो शरीर है, ठीक है, हमारी जो बॉडी है वो किसकी बनी हुई है, कोशिकाओं की बनी हुई है, ठीक है। लेकिन हमारी बॉडी का जो ओरिजिन है वो एक सिंगल सेल से हुआ, ठीक है, यानी सिर्फ एक सिंगल सेल थी, एक सिंगल कोशिका थी, जिससे क्या हुआ, बहुत सारी कोशिकाओं का निर्माण हुआ, बहुत सारी सेल की फॉर्मेशन हुई और उसको हमने क्या वर्ड दे दिया, टिश्यू या ऊतक, ठीक है। जब बहुत सारे टिश्यू अलग-अलग एरिया में फैले होंगे तो वो किसका निर्माण करेंगे, ऑर्गन का निर्माण करेंगे। और जब अलग-अलग ऑर्गन इकट्ठे हो जाएंगे तो वो क्या बना लेंगे, एक ऑर्गन सिस्टम बना लेंगे, ठीक है। एक कोशिका होगी, उसके बाद एक ऊतक का निर्माण होगा, उसके बाद अंग का निर्माण होगा और उसके बाद क्या बनेगा, अंग तंत्र, ठीक है। ये एक स्पेसिफिक इंडिविजुअल की मैं बात कर रही हूँ, सिर्फ एक सिंगल, चाहे आप एक फ्रॉग को लेकर चल लीजिए, चाहे एक ह्यूमन बीइंग को लेकर चल लीजिए, ठीक है। जहाँ पर नंबर ऑफ सेल्स आएंगे, टिश्यू आएगा, ऑर्गन आएगा और ऑर्गन के बाद किसका फॉर्मेशन होगा, ऑर्गन सिस्टम की फॉर्मेशन होगी, ठीक है। तो ये जस्ट एक इंट्रो। इसी तरह जब हम ecology से इकोसिस्टम तक पहुंचने की बात करते हैं तो इसी तरह के लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन हमें स्टडी करनी होती है, ठीक है। तो उसके अंदर देखिए बच्चे, आप यहाँ देखेंगे कि लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, यानी सबसे पहले किसका निर्माण हुआ है यहाँ पर? इंडिविजुअल। सिंगल क्या बना है? एक इंडिविजुअल है। उसके बाद का जो आएगा पॉपुलेशन, उसके बाद होगी कम्युनिटी, उसके बाद होगा इकोसिस्टम, और उसके बाद एक टर्म हम पढ़ेंगे जिसे हम कहेंगे बायोस्फीयर। हम अब एक एक वर्ड को यहाँ पर समझने की कोशिश करते हैं क्योंकि इसके हर एक वर्ड पे क्वेश्चन बनता है बच्चे, ठीक है। तो हम देखते हैं सबसे पहले बच्चे ऑर्गेनिज्म। ऑर्गेनिज्म या हम इसकी जगह लिख सकते हैं इंडिविजुअल, ठीक है, इंडिविजुअल भी लिख सकते हैं, ऑर्गेनिज्म भी लिख सकते हैं, यानी कोई भी एक छोटा सा जीव, ठीक है। ये जो जीव हम ले रहे हैं, जो ये हम ऑर्गेनिज्म ले रहे हैं, इस ऑर्गेनिज्म को क्या माना जाता है? बेसिक यूनिट ऑफ ecology, ठीक है। इसको पारिस्थितिकी की मूलभूत इकाई माना जाता है। ये क्वेश्चन आता है बच्चे, ठीक है। जो जीव है, जो सिंगल ह्यूमन बीइंग है या सिंगल ऑर्गेनिज्म है, इसको हम क्या मानते हैं यहाँ पर? बेसिक यूनिट ऑफ ecology, ठीक है। तो अब देखिए बच्चे, सिंगल एक ऑर्गेनिज्म से ये काम स्टार्ट होगा, या हम कहते हैं कि ये लेवल जो है ये स्टार्ट होगा। सबसे पहले एक सिंगल ऑर्गेनिज्म होगा, ठीक है, जो कि क्या माना जाएगा? बेसिक यूनिट माना जाएगा ecology की, पारिस्थितिकी की, ठीक है। इसके बाद हम बात करें, जब एक अकेला है तो वो कौन है? ऑर्गेनिज्म। लेकिन जब ये अकेला साथी और इसके दूसरे साथी इसी की स्पीशीज़ के आकर इसके पास में जमा हो जाते हैं, यानी एक ग्रुप का निर्माण कर लेते हैं, एक ग्रुप की फॉर्मेशन कर लेते हैं, तो वो क्या हो जाती है? पॉपुलेशन। यहाँ पर पॉपुलेशन का मतलब होता है सेम स्पीशीज़ का ग्रुप, ठीक है, group of a same species of individual. Individual का जो एक इंसान था, या ह्यूमन, ह्यूमन बीइंग ले लेते हैं, एक ह्यूमन बीइंग की जगह पाँच ह्यूमन बीइंग आ जाते हैं किसी एक एरिया के अंदर, पर्टिकुलर एरिया के अंदर, और वो एक ग्रुप का निर्माण कर लेता है, तो हम कौन सा वर्ड यूज़ करेंगे यहाँ पर? पॉपुलेशन या समष्टि, ठीक है। आप और समझने की कोशिश करिए, हम अकेले थे, ठीक है, हम ऑर्गेनिज्म थे, अब हम एक फैमिली के अंदर हैं, ठीक है। फैमिली के अंदर हम मान लेते हैं हमारे पेरेंट्स हो गए, हमारे एल्डर्स हो गए, ठीक है, हमारे दादा दादी, मम्मी पापा, है ना, तो ये सारे हो गए। तो हमने मिलकर क्या बना ली? एक पॉपुलेशन बना ली, ठीक है। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया ऑर्गेनिज्म। और जब ग्रुप में कन्वर्ट हो जाते हैं ये ऑर्गेनिज्म या जो इंडिविजुअल, इसको हम क्या नाम दे देते हैं? पॉपुलेशन, यानी कि समष्टि।
इतनी बात क्लियर है बच्चे। अब मान लीजिए हमने अभी एक ही पॉपुलेशन की बात की कि हमारी फैमिली, ठीक है। अब एक हमारी फैमिली हो जाती है, मान लो एक हम डॉग की फैमिली ले लेते हैं पूरी, एक हम मान लेते हैं कि गाय है ना, गाय का बछड़ा है ना, यानी हम कह सकते हैं काऊ ले लिया, काफ ले लिया, ठीक है, इसकी पूरी फैमिली ले ली, तो एक और हमारे पास फैमिली आ गई। जब हम इन अलग-अलग पॉपुलेशन को साथ में जोड़ देते हैं, यानी एक ही जगह पर इन सबको रख देते हैं, तो वो किसके अंदर आ जाता है, कम्युनिटी के अंदर आ जाता है, ठीक है। कम्युनिटी का मीन्स होता है a group of populations, different population जो है उसका जो ग्रुप बनेगा उसको हम किसके अंदर रख देंगे, यहाँ पर कम्युनिटी के अंदर रख देंगे, ठीक है। कम्युनिटी को हम बोलते हैं समुदाय, ठीक है। यानी सबसे पहले हमारे पास ऑर्गेनिज्म आया था, जब हमने ऑर्गेनिज्म का एक ग्रुप बनाया, एक सेम स्पीशीज का ग्रुप बनाया, तो उसको हमने क्या रखा, पॉपुलेशन के अंदर। जब डिफरेंट डिफरेंट पॉपुलेशन को हमने एक जगह रख दिया तो उसको हमने क्या बनाया, एक कम्युनिटी, ठीक है। आप इस डायग्राम के अंदर थोड़ा सा देखें बच्चे, यहाँ पर देखिए सिंगल इंडिविजुअल था, एक फ्रॉग था, लेकिन हमने बहुत सारे फ्रॉग को यहाँ पर एक जगह इकट्ठा कर दिया, तो उसको हमने क्या नाम दे दिया, पॉपुलेशन या समष्टि, ओके। और अब इस पॉपुलेशन के साथ आप देख सकते हैं कुछ प्लांट्स भी प्रेजेंट हैं, कुछ और स्पीशीज भी यहाँ पर प्रेजेंट है, तो ये क्या हो जाएगी, एक तरह की कम्युनिटी हो जाएगी, यानी एक तरह का क्या हो जाएगा यहाँ पर, समुदाय होगा, ठीक है। अब देखिए जब इस समुदाय को हम रिलेट कर देते हैं किसके साथ, उसके आसपास मौजूद एनवायरनमेंट, जिसके अंदर एबायोटिक और बायोटिक दोनों तरह का एनवायरनमेंट आ जाएगा, यानी हम उसको एक सिस्टम के अंदर चेंज कर देते हैं, यानी हर एक, एक दूसरे के ऊपर क्या होगा, डिपेंडेंट होगा, तो उसको हम किसका नाम दे देंगे, इकोसिस्टम, पारिस्थितिकी तंत्र का नाम दे देंगे। यहाँ पर हमने पढ़ा था ना, ऑर्गन से ऑर्गन सिस्टम का निर्माण होता है, इसी तरह से डिफरेंट कम्युनिटीज जब आपस में मिल जाती हैं, ठीक है, और उसका जब हम एनवायरनमेंट के साथ रिलेशन देखते हैं तो उसका हम एक सिस्टम बना लेते हैं, और उस सिस्टम को क्या कहते हैं, इकोसिस्टम, यानी पारिस्थितिकी तंत्र, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है आपको। अब नेक्स्ट जो है वर्ड यहाँ पर आप देख पा रहे हैं बायोस्फीयर। बायोस्फीयर क्या है यहाँ पर, तो इसको हम थोड़ा सा क्लियर करते हैं बच्चे। बायोस्फीयर का मतलब क्या होता है, एनवायरनमेंट है, ठीक है, एनवायरनमेंट के अंदर तीन चीज़ें प्रेजेंट हैं, ठीक है, एक एयर प्रेजेंट है, एक वाटर प्रेजेंट है और एक लैंड या अर्थ जिसकी हम बात करते हैं, ठीक है, वो प्रेजेंट है। इनको अगर हम एयर की बात करें तो उस लैंग्वेज को हम बोल देते हैं एटमॉस्फेयर, उस टर्म को हम बोल देते हैं एटमॉस्फेयर। और जब हम पानी की बात करते हैं तो इसको हम बोलते हैं हाइड्रोस्फेयर। और अगर हम अर्थ की बात करते हैं, लैंड की बात करते हैं, भूमि की बात करते हैं, तो उसको हम क्या बोल देते हैं, लिथोस्फेयर। ठीक है, ऐसी जगह जहाँ पर एयर भी प्रेजेंट हो, वाटर भी प्रेजेंट हो और लैंड भी प्रेजेंट हो, उन तीनों के कॉम्बिनेशन को हम क्या बोलते हैं, बायोस्फीयर या जैव मंडल। जैव मंडल ऐसी जगह है जहाँ पर जीवन जो है वो अच्छे से जिया जा सकता है, यानी जो जीवन है वो यहाँ पर पॉसिबल है, जो लाइफ है वो बायोस्फीयर के अंदर ही पॉसिबल है, यानी कि जैव मंडल के अंदर पॉसिबल है। जब ये तीनों चीज़ें एक ही जगह पर आ जाती हैं तो उसको हम क्या नाम दे देते हैं, बायोस्फीयर। बायोस्फीयर के अंदर ही क्या है, इकोसिस्टम की हम स्टडी करते हैं, क्योंकि यहाँ पर क्या है, जीवन जो है वो पॉसिबल है। ठीक है, यहाँ पर देख लिए, ये लिथोस्फीयर जो कि लैंड का पोर्शन है, ए मीन्स एटमॉस्फेयर यानी एयर जहाँ प्रेजेंट है, हाइड्रो, हाइड्रो मीन्स यहाँ पर क्या है, हाइड्रोस्फीयर का मीन्स है यहाँ पर पानी पॉसिबल है। तो इन तीनों का जहाँ पर ज्वाइन होगा, यानी जहाँ पर लैंड भी है, भूमि भी है, एयर भी है और पानी भी है, तो उस चीज़ को हम यहाँ पर क्या बोलेंगे, बायोस्फीयर या जैवमंडल। तो ये सारे के सारे क्या थे, लेवल थे। ठीक है, एक ऑर्गेनिज्म से एक इकोसिस्टम जो है वो कैसे बनता है और ये इकोसिस्टम जो है वो कहाँ पर होगा, बायोस्फीयर में पॉसिबल होगा। ठीक है, तो ये आप देख लेना। यहाँ पर अगर आपको कोई कंफ्यूजन है तो आप मुझे मैसेज कर देना व्हाट्सएप पे, या जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स आता है, कमेंट्स जो आते हैं वहाँ पर भी आप मुझसे क्वेश्चंस पूछ सकते हैं जिसके अंदर भी आपको डाउट रहा होगा। अगली जो हमारी क्लास होगी बच्चे, उस क्लास का इम्पॉर्टेंट टॉपिक होगा इकोसिस्टम। हम वहाँ पर इकोसिस्टम की स्टडी करेंगे, साथ में इकोसिस्टम के जो कंपोनेंट्स होते हैं ए बायोटिक और बायोटिक के, उसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, ठीक है। इसके अंदर आपको कोई भी डाउट होता है तो प्लीज़ मुझे आप बता दीजिएगा ताकि इसको नेक्स्ट क्लास के अंदर सॉल्व किया जा सके। ओके बच्चे, thank you.